हाय एवरीवन, आज हम मिनिएचर पेंटिंग की सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम फर्स्ट पेंटिंग लेंगे Maru Ragini, जो कि हमारा chapter 1 Rajasthani school of miniature painting से है। सो, हर पेंटिंग को हमने तीन पार्ट्स में स्टडी करना है। तो पहला रहेगा हमारा टेबल फॉर्म, दूसरा रहेगा डिस्क्रिप्शन और तीसरा रहेगा subject matter and human life value. Table form वो है बेटा जिसमें हम artist name, sub school, time period, medium, technique, collection ये सब लर्न करेंगे। सो, एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी, जब तक मैं आपको ये पेंटिंग एक्सप्लेन कर रही हूँ आप प्लीज़ स्क्रीन पे जो पिक्चर विजिबल है आप उसकी तरफ ध्यान से देखना और जो मैं आपसे बोल रही हूँ उन चीज़ों को उस पेंटिंग में ऑब्जर्व करने की कोशिश करना। इसमें मैं आपको पेंटिंग कभी भी नहीं भूलेगा क्योंकि ये पिक्चर आपके माइंड में सेट हो जाएगा, फिर किसी भी तरह से कोई क्वेश्चन फ्रेम होके आए तो आप अटेम्प्ट कर लेंगे। सो, चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं artist name Sahibdin, sub school Mewar, Udaipur जो अब जिस नाम से है। पीरियड is 1628 CE। अगर किसी स्टूडेंट को ये फिगर लर्न करने में दिक्कत रहता है तो आप इसकी जगह राजस्थानी पीरियड भी लिख के जा सकते हैं। Medium water colour on paper, technique tempera, collection national museum New Delhi. So सबसे पहले अगर हम इसके सब्जेक्ट मैटर की बात करें कि ये पेंटिंग किस थीम पे बेस्ड है, तो जैसे कि नाम से दिखता है Maru Ragini, Ragini word means Ragmala series में से लिया गया। सो, आप सिंपली लिख के जा सकते हैं कि ये पेंटिंग रागमाला सीरीज़ में से ली गई है। और एक और बात कहना चाहूँगी कि ये ढोला, जैसे Maru Ragini, तो ढोला मारू एक ऐसे कैरेक्टर हैं जो राजस्थान के पॉपुलर एक फोक स्टोरी इन पर बेस्ड है। सो ये वहाँ से भी ये कैरेक्टर्स लिए गए हैं। सो, पहला अगर हम डिस्क्रिप्शन का पॉइंट देखें तो डिस्क्रिप्शन में हम सबसे पहले देखेंगे कि ये वर्टिकल पेंटिंग है। जैसा कि मैंने कहा कि ये फोक स्टोरी पर बेस्ड है। सो प्रिंस एंड प्रिंसेस को दिखाया गया है। प्रिंस मतलब ढोला, प्रिंसेस मारू, और ये एक कैमल पर बैठे हुए हैं। जो प्रिंस है उसने हाथ में एक फ्लावर पकड़ा है और प्रिंसेस की तरफ देख रहा है। ढोला को पूरा राजपुताना अटायर में दिखाया गया है और मारू भी जो है वो टिपिकल राजस्थानी कॉस्ट्यूम में दिखाई गई है। और कैमल जो है, कैमल को फुल एंथुजियाज्म में चलते हुए दिखाया है, जैसे कि जो लिफ्टेड लेग्स हैं उससे आपको क्लियर हो रहा होगा। अब आए हम सपोर्टिंग ये जो एक्स्ट्रा बाकी जो कैरेक्टर्स हैं। सबसे पहले एक मेल अटेंडेंट है और एक वाइट डॉग आपको कैमल के आगे आगे भागता हुआ दिख रहा है। दो मेल एस्कॉर्ट और नीचे की तरफ बनाए गए हैं जो स्लो मतलब चलते हुए या कह लें स्लो स्लो भागते हुए दिखाए हैं। इन सब अटेंडेंट्स के जो कपड़े हैं वो सिंपल हैं बट येस कलरफुल हैं। और हम ये भी कह सकते हैं कि इनके जो ये कॉस्ट्यूम्स हैं ना, जो ये इसमें मुग़ल इन्फ्लुएंस का थोड़ी सी झलक हमें दिखती है। अब हम आते हैं ग्राउंड की तरफ, फोरग्राउंड या बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड देखें पीले रंग का है और जैसे जैसे नीचे की तरफ आ रहे हैं तो हल्का सा ग्रीन के साथ वेरिएशन दिखाया गया है, तो टोनल वेरिएशन आपको दिखता है। पीछे स्काई दिखाया गया है जो कि डार्क ब्लू कलर का दिखाया गया है, रात की डिपिक्शन दिखाई गई है। और उसके ऊपर अगर आप देखें तो एक फ्लैट सा बॉर्डर काइंड ऑफ थिंग है जिसमें इंस्क्रिप्शन इस painting के बारे में लिखा गया है। सो, उसके ऊपर इंस्क्रिप्शन है तो मतलब कैलीग्राफी भी है, बॉर्डर भी है इस painting का। सो ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो ये painting में एक रिदम है, एक फ्लो है, एक मोशन है और एक बैलेंस है। एंड uh, अगर हम इसकी अब ह्यूमन लाइफ वैल्यू की बात करें तो love and devotion to one another, and एक और आप लिख सकते हैं कि good behaviour and commitment on the part of the attendants to the royal family's well being. Overall अगर हम कहें तो ये मेवाड़ स्कूल का एक मास्टरपीस है। So very simple painting is there और इस पर कुछ भी किसी भी तरह का क्वेश्चन बेस्ड आता है तो आप ये डिस्क्रिप्शन लिख के जा सकते हैं। Thank you.